नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट Shubhendra Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं द हिंदू के सेशन के अंदर, जहां पर हम लोग द हिंदू की कुछ ऐसी खबरें और एडिटोरियल के ऊपर चर्चा करेंगे दोस्तों, जिन्हें पढ़कर निश्चित ही आप लोगों की प्रिपरेशन के अंदर आप लोगों को बेटर मिलेगी। बट उन सबके पहले एक बार मेरे बारे में जान लो। मैं Unacademy का एक बेस्ट टीचर अवार्ड विनर रह चुका हूं। थाउजेंड ऑफ बच्चे मेरे से मेंटरशिप ले चुके हैं। One of the most loved, most viewed educator हूं Unacademy के ऊपर। Thank you to all of you. पर जिस चीज के लिए मैं जाना जाता हूं वो है ये prestigious team, that is Pathfinder team, जिसके साथ में मैं काम करता हूं, जो कई सारे टॉपर्स जो है वो अभी तक दे चुकी है। अगर आप लोग मेरे साथ में रेगुलरली जुड़ना चाहते हो तो आप लोग SRC10 टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मेरे साथ में जुड़ सकते हो, ताकि मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ आपको हमें मिल जाए। इसके अलावा रोज सुबह आठ बजे ये क्लास मेरे द्वारा pathfinder चैनल के ऊपर लाइव ली जाती है, आप वहां पर ही मेरे साथ में जुड़ सकते हो। और अगर आपको चाहिए कि आपको वन ऑन वन मेरे साथ में इंटरेक्शन करना है, वन ऑन वन मेरे द्वारा मेंटरशिप अगर आपको चाहिए, हर हफ्ते मैं आप लोगों को टारगेट दूं और फिर आप अपनी प्रिपरेशन करो, इस तरीके की आपको वन ऑन वन प्रिपरेशन चाहिए तो आप लोग, आप जब Unacademy का Subscription लो तो कोड यूज करोगे SRC10। SRC10 कोड का यूज करने के बाद में आपको बीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिलेगा, साथ में मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। तो जाओ सब्सक्राइब करो, SRC10 कोड का प्रयोग करो। तो शुरू करते हैं दोस्तों इस सेशन को। आज हम लोग कई सारी खबरें और एडिटोरियल के ऊपर बात करने वाले हैं, यहाँ पर नहीं छपी है, ठीक है। अच्छा, मेरी आवाज आप लोगों को दिखाई दे रही क्या? मैं दिखा दे रहा हूँ, सुनाई दे रहा हूँ क्या? सब कुछ क्लियर है आप लोगों तक? हेलो चेक, जस्ट सेकेंड ना, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, क्या हो रहा है ये? ओके ठीक है, सब कुछ क्लियर है। हेलो एवरीवन, तो शुरू करते हैं सेशन को। सबसे पहले जीएस वन से रिलेटेड खबरों के ऊपर बात करते हैं। एक छोटी सी खबर है, बहुत बड़ी नहीं है, पर प्री के अंदर ऐसे क्वेश्चन जनरली पूछ लेते हैं या मेंस में पूछ लेते हैं। मेंस में एक बार पूछा हुआ है कि अभी इस साल के सारे वॉल्केनो का वर्णन करते हुए, एग्जाम्पल का वर्णन करते हुए बताओ वॉल्केनो कैसे फटता है। तो ना कहाँ कहाँ थोड़े वॉल्केनो फटे हैं उनको थोड़ा देख लिया करो। प्री के अंदर माउंटेन पूछ लेता है, वर्ल्ड लेवल के माउंटेन पूछ लेता है जो खबरों के अंदर होता है। तो ये है मरापी। मरापी जो है वो तेरह फरवरी को फटा है इंडोनेशिया के अंदर जावा आइलैंड पे, ठीक है। माउंट मरापी, ये याद रखना, माउंट मरापी कहाँ है? तो इंडोनेशिया में, ठीक है। कौन से आइलैंड पे? जावा आइलैंड पे। इसके अलावा फिर जीएस टू रिलेटेड खबरों के ऊपर बात करते हैं। A code to rescue lost childhood, देखो, भारतीय कानूनों के अनुसार राइट टू एजुकेशन हम लोगों ने लोगों बच्चों को दिए। छह से चौदह साल के बच्चे स्कूल जाएंगे, पर जब हम छह से चौदह साल के बच्चों को स्कूल भेजने की बात करते हैं तो दूसरी तरफ भारतीय कानूनों के अंदर लेबर, चाइल्ड लेबर भी बैन किया हुआ है, क्योंकि बच्चा अगर स्कूल जाएगा तो वो लेबर कैसे करेगा। दूसरा कि बच्चा भी बचपन में है, अभी उसकी उम्र है खेलने की, कूदने की, दौड़ने की, उड़ने की, कुछ नया सीखने की, अभी उसकी उम्र है बचपन जीने की, तो हम लोग उसके चाइल्डहुड को भी तो प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। इस कारण से चाइल्ड लेबर जो है वो छह से चौदह साल की उम्र के अंदर मना किया हुआ, इवन चौदह से कम उम्र के अंदर बिल्कुल ही मना किया हुआ। चौदह से अट्ठारह साल का बच्चा एडोलसेंट कहलाता है। एडोलसेंट को हजार्डस इंडस्ट्री के अंदर काम करने से मना किया हुआ है और अट्ठारह के ऊपर कहीं भी काम कर सकता है। ये इंडस्ट्री लगभग तीन है जहां पर एडोलसेंट को मना किया हुआ हजार्डस इंडस्ट्री में। इस तरीके की चीजें हम लोग को यहां पर देखने को मिलती हैं। अब देखो, कानूनों में तो चीजें हैं पर ग्राउंड लेवल पे कई बार इंप्लीमेंट नहीं होती। कई बार आप जाओगे तो दुकानों पे आप देखोगे कि बच्चे जो है छोटी उम्र के अंदर काम करते हैं। कई बार ब्रिक किल्न इंडस्ट्री के ऊपर, या ऐसा भी होता है माइग्रेंट वर्कर, ठीक है, माइग्रेंट वर्कर एक जगह से दूसरी जगह जाके काम करते हैं। मान लो कोई व्यक्ति है जो किसी और के खेत के अंदर जाके काम कर रहा है, कोई व्यक्ति है जो किसी और की ब्रिक किल्न के अंदर जाके काम कर रहा है। जब वो काम करता है तो उसके साथ में उसका बच्चा भी जाता है। अब उस बीच में बच्चा स्कूल कैसे जाएगा? नहीं जा सकता। तो बच्चा जो है वो उसके साथ में ही काम करता रहता है। ये इन इमेजेस के अंदर आप देख सकते हो, ब्रिक किल्न इंडस्ट्री के अंदर ऐसा कई बार हम लोगों को देखने को मिलता है, जिसके कारण से जो भारतीय कानून व्यवस्था के अंदर इनको राइट टू एजुकेशन दिया है, चाइल्ड लेबर से मना किया हुआ है, वो चाइल्ड लेबर भी हम लोगों को देखने को मिलता है। ऐसी कंडीशन में इसको रोकना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिसेंटली एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव चलाया गया भुवनेश्वर और कटक की पुलिस द्वारा, जिसके अंदर इन सारे बच्चों को, ब्रिक किल्न इंडस्ट्री के अंदर काम करने वाले बच्चों को यहां से लिया जाएगा, चाइल्ड लेबर हटवाया जाएगा और इन्हें एजुकेशन इंस्टीट्यूट यानी कि स्कूलों के अंदर एडमिट कराया जाएगा। तो वो चीज जो है वो की जा रही है। नया कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो लागू किया गया है ब्रिक किल्न इंडस्ट्री के लिए। इसके अलावा जीएस थ्री के अंदर देखते हैं, जीएस थ्री के अंदर क्या खास है। Sickle cell screening meet only one percent target hurting ambitious elimination goal. देखो, हम लोगों ने सिकल सेल डिसीज को खत्म करने का टारगेट रखा है दो हजार सैंतालीस। अब सिकल सेल डिसीज होती क्या है? तो देखो, एक जेनेटिक बीमारी है। जेनेटिक बीमारी जनरली पेरेंट्स से नहीं आती, जरूरी नहीं है। कई बार क्या होता है, शरीर के अंदर जैसे आपके रेड ब्लड सेल जो होते हैं वो गोल होते हैं इस तरीके के, पर जब इनके अंदर म्यूटेशन होता है तो कई बार आसपास के एनवायरनमेंट को अडॉप्ट करने के लिए, इवन डेंगू वगैरह से लड़ने के लिए भी, या कई बार ऐसे ही ये सेल अगर म्यूटेट होगा तो ये ऐसा सिकल सेल हो जाएगा। सिकल सेल ही क्यों, आपने सुना होगा सिकल क्या होता है, वो साउथ की मूवियां देखी हैं जिसके अंदर हाथ में वो कोई सा एक हथियार रहता है ऐसे गोल घुमा हुआ, जहां वो विलन जो है वो दौड़ लगा लगा के आते हैं ढेर सारे वो मोटू मोटू से, ठीक है, तो उनके हाथ में जो वो रहता है फरसा जैसा, उसे सी, सिकल कहते हैं, ठीक है। तो ये सिकल शेप की हो गई ना, जब ये सिकल शेप की हो गई तो इसी डिसीज को कहा जाता है सिकल सेल डिसीज। अभी जो सिकल सेल डिसीज है इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या होगी, देखो जो रेड ब्लड सेल है वो ब्लड में है, तो ब्लड के अंदर बह रहा है, इनका जो मेन काम है वो बहना है, एक जगह से दूसरी जगह ऑक्सीजन वगैरह पहुंचाना है, ठीक है। पर जब सिकल सेल हो जाती है तो सिकल सेल क्या करती है, फ्लो को रेस्ट्रिक्ट करती है। गोल है तो आसानी से फ्लो कर पा रही है, सिकल सेल जो है ना वो इधर अटकेगी उधर अटकेगी, ठीक है, जैसे ये है, ठीक है, गोल है तो गोल ये लुढ़क लुढ़क के चले जाता है, पर सिकल जो है वो कहीं पे ऐसे टर्न पे अटक जाता है, तो फिर क्या होगा, ब्लड का फ्लो जो है वो ठीक से नहीं हो पाएगा, जिसके कारण से हार्ट की बीमारी और अलग अलग प्रकार की बीमारी जो है वो एक व्यक्ति के अंदर देखने को मिलेगी, क्योंकि ब्लड के फ्लो के अंदर कभी हाई प्रेशर हो रहा, कभी लो प्रेशर हो रहा। तो ये चीज हम लोगों को सिकल सेल डिसीज जो है वो देखने को मिलती है। अभी जो सिकल सेल डिसीज है इसको एलिमिनेट करने का हमारा टारगेट है दो हज़ार सैंतालीस तक। दो हज़ार सैंतालीस तक तब एलिमिनेट करेंगे ना जब हम लोग लोगों को ढूंढेंगे किनको ये बीमारी है और उसके बाद में उनका इलाज करेंगे। तो इनको ढूंढा जा रहा है, स्क्रीनिंग की जा रही है, पर जो स्क्रीनिंग है उसके जो टारगेट्स हैं वो अचीव हम लोग नहीं कर पा रहे, ठीक है। मिनिस्ट्री ने प्लान किया है कि लगभग सात करोड़ लोगों को सत्रह हाईली अफेक्टेड राज्यों के अंदर दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक स्क्रीनिंग करेंगे, ठीक है, सात करोड़ लोगों को स्क्रीनिंग करेंगे, ठीक है। जिसके बाद दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर एक करोड़ स्क्रीनिंग जो है वो शेड्यूल की गई थी। हालांकि अभी तक एक लाख के आसपास ही स्क्रीनिंग जो है वो हो पाई है, जो दर्शाता है कि प्रॉपर रूप से स्क्रीनिंग नहीं हो रही, प्रॉपर रूप से टेस्ट नहीं हो रहा है। अब अगर टेस्ट नहीं होगा तो फिर बीमारी कंट्रोल कैसे होगी, ठीक है। तो वो इशू हम लोगों को यहां पर देखने को मिलता है। गुड मॉर्निंग एवरीवन। इसके अलावा दो चीता जो हैं कुनो नेशनल पार्क के अंदर जो थे अभी तक प्रोटेक्शन के अंदर थे, अब चीता जो है वो वाइल्ड के अंदर उतार दिए गए हैं, ठीक है, कुनो नेशनल पार्क में। इसके अलावा scientist claim super conductivity on kick up another row. देखो रिसेंटली ना फिजिक्स की दुनिया में भूचाल आ गया, क्योंकि एक बहुत ही गजब की रिपोर्ट आ गई। ये रिपोर्ट जो है वो फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। इसके अंदर कहा गया कि सुपर कंडक्टिविटी नॉर्मल टेम्परेचर पे, यानी कि रूम टेम्परेचर पे अचीव की जा सकती है। अब ये रूम टेम्परेचर पे अचीव करना, सुपर कंडक्टिविटी ये होता क्या? तो देखो सुपर कंडक्टिविटी नाम से समझ में आ रहा है, ठीक है। जैसे आपने बचपन में गलती से साइंस की किताब के ऊपर नजर डाली होगी तो आपने सुना होगा कि यार भाई साहब एक वायर होता है, ठीक है, अलग अलग मेटल वगैरह होते हैं, अलग अलग मटेरियल होते हैं, इनके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स होते हैं। जैसे ही पोटेंशियल डिफरेंस दिया जाता है तो ये मूव करने लगते हैं, जिसकी वजह से करंट मूव करता है। पर ये करंट कितना मूव करेगा तो वो डिपेंड करेगा कि इसकी रेजिस्टिविटी कितनी, रेजिस्टेंस कितना और पोटेंशियल डिफरेंस कितना दिया अपन ने। सही कह रहा हूं? उसके अनुसार करंट जो है वो मूव करेगा। मतलब रेजिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है ना। अगर करंट के ऊपर रेजिस्टेंस लगेगा तो फिर क्या कोई सी चीज मूव कर पाएगी? जितना ज्यादा रेजिस्टेंस होगा उतना करंट कम फ्लो होगा। पर अगर मेरे को किसी जगह पे करंट इतना तेज फ्लो कराना है कि पूछो मत, मतलब मेरे को है कि बिल्कुल पोटेंशियल डिफरेंस दूं और करंट दौड़ लगा जाए, तो रेजिस्टेंस को मैं करना चाहता हूं मिनिमम। जब बहुत ही मिनिमल रेजिस्टेंस होता है, मतलब क्या होता है, करंट तेजी से फ्लो कर पाता है। करंट किसी जगह पे तेजी से फ्लो करता है, उसी को कहा जाता है कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी कैसी अचीव करेंगे? Super conductivity. अब ये सुपर कंडक्टिविटी कैसे अचीव होती है, तो थोड़ा ये डायग्राम देखो। इस डायग्राम के अंदर आप देख पा रहे हो कि जैसे जैसे तापमान बढ़ता है, तापमान के बढ़ने की वजह से ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन बाहर आ पाते हैं, एक्साइट हो जाते हैं। इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी तेजी से फ्लो करने लगती है, रेजिस्टेंस जो है वो कम हो जाता है। एक समय ऐसा आता है, एक समय ऐसा आता है जब रेजिस्टेंस जो है बिल्कुल मिनिमम हो जाता है, उसी चीज को कहा जाता है सुपर कंडक्टिविटी। ठीक है, कुछ प्रकार के मेटल में सुपर कंडक्टिविटी देखने को मिलती है। देखो ये धीरे धीरे करके रेजिस्टेंस कम हो रहा है और फिर अचानक से कम होने लगा, ये जीरो था और फिर ये रेजिस्टेंस कम हो रहा है। ये वाले मेटल जो है वो सुपर कंडक्टर्स कहलाते हैं, ये सुपर कंडक्टर बन पाते हैं। मतलब तापमान के बढ़ने पे सुपर कंडक्टिविटी अचीव होती है। ठीक है, अब जब तापमान के बढ़ने पे सुपर कंडक्टिविटी अचीव होती है तो थोड़ा सा इस बात को फील करना कि रूम टेम्परेचर पे सुपर कंडक्टिविटी अचीव करना, कर पाना अपने आप में कितना बड़ा खेल है। फिजिक्स की दुनिया तो उलट पलट जाएगी ना एकदम कि भाई साहब ये तो गजब गजब की डिस्कवरी है, सब लोग ताली बजाने लगेंगे। वही करने लगे थे। फिर जिस व्यक्ति ने सुपर कंडक्टिविटी ढूंढी, वैसे इंपॉर्टेंट यहीं तक था जो भी चीज थी, पर आगे का भी सुन लो, ठीक है। सुपर कंडक्टिविटी जिस व्यक्ति ने ढूंढी उस व्यक्ति ने कहा कि 21 डिग्री सेल्सियस पे super conductivity nitrogen based lutetium hydrate के ऊपर 20,000 एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर के ऊपर अचीव की जा सकती है। ये इसने रिपोर्ट निकाली। पर यहां पर जिस व्यक्ति ने रिपोर्ट निकाली, इस व्यक्ति, इन व्यक्ति का नाम था रंगादायस। वो जो रंगादायस हैं, इन्होंने पहले भी अपनी रिपोर्ट्स निकाली हैं। इवन इन्होंने पीएचडी के समय पे अपना प्रोजेक्ट भी बनाया है। जब इन्होंने प्रोजेक्ट बनाया था तो प्लेगरिज्म वाला था। 2009 और 2012 के अंदर भी इन्होंने नई साइंटिफिक डिस्कवरी की थी, उसके अंदर पता लगा था कि दोनों के अंदर डाटा के मैनिपुलेशन किए गए। तो अभी इसके ऊपर रिसर्च होना बाकी है कि ये क्या डाटा सही यूज किया गया या नहीं। अगर ये डाटा सही यूज किया गया तो this was a this was a landmark discovery जो हम लोगों को देखने को मिल रही है। इसके अलावा दोस्तों डायबिटीज के केसेस पूरे वर्ल्ड के अंदर 1.5% एनुअली से बढ़ गए हैं 2000 से 2019 के बीच में। डायबिटीज एक प्रकार की नॉन कम्युनिकेबल डिसीज है, मतलब ऐसा नहीं होता मेरे को डायबिटीज है मैंने आपको छू लिया तो आप बीमार हो गए। नॉन कम्युनिकेबल डिसीज की वजह से आए दिन लोग जो है वो बहुत ज्यादा मर रहे हैं, मतलब आए दिन डेथ जो है वो बहुत ज्यादा हो रही है। इवन रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी जिसने बताया था कि 2019 के अंदर नॉन कम्युनिकेबल डिसीज की वजह से लगभग 66% लोगों की मृत्यु हुई थी। तो दर्शाता है कि नॉन कम्युनिकेबल डिसीज की वजह से हम लोगों को बहुत ही हार्मफुल इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। अभी जो नॉन कम्युनिकेबल डिसीज है ये होती क्या है, तो देखो नॉन कम्युनिकेबल डिसीज जो है वो हम लोगों को अलग-अलग प्रकार की देखने को मिलती है। एक होती है नॉर्मल और एक होती है सीवियर। नॉर्मल के अंदर ये डायबिटीज आ जाएगा, हाइपरटेंशन आ जाएगा, ये सब आ जाएंगी। एक होती है सीवियर, ये नॉर्मल के ही वजह से होती है। हार्ट स्ट्रोक नॉन कम्युनिकेबल है, कैंसर नॉन कम्युनिकेबल है, ये सारी बीमारियां जो नॉन कम्युनिकेबल है, कहने में तो इन्फेक्शियस नहीं है, पर एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रेवल करने का खतरा बहुत ज्यादा रहता है। कहने में तो ये नॉन कम्युनिकेबल है, पर धीरे धीरे करके ये बहुत तेजी से फैल रही है, जिसकी वजह से आए दिन डेथ देखने को मिलती है। इनके खतरे क्या हैं? 66% लोगों की मृत्यु हुई है, डायबिटीज के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। इसके साथ में हम लोग को यह भी देखने को मिल रहा है कि जब ये सारी चीजें हो रही हैं तो इस सारी चीजें हो रही हैं एक व्यक्ति के जीवन के उस भाग के अंदर जब वो बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव कर सकता था, जब वो अभी जिंदगी जी सकता था, उस समय पे ये बीमारी हो जाती है, जिसके कारण से उसकी जो जिंदगी है उसका एक बड़ा पार्ट बिना किसी वैल्यू के चले जाता है। साथ में आप इमेजिन करो, खुदा ना खास्ता ऐसा हो, पर कोई आपकी पहचान में कैंसर का मरीज है या कोई भी, कोई भी मरीज है, आपको नहीं लगता कि उसके घर में फाइनेंशियल स्ट्रेस आने लगते हैं, मेंटल स्ट्रेस क्रिएट होने लगता है, क्योंकि वो व्यक्ति बीमार है, व्यक्ति बीमार है तो उसका इलाज कराने में बहुत पैसा खर्च होता है, तो फाइनेंशियल स्ट्रेस पड़ने लगेगा, हैप्पीनेस इंडेक्स के अंदर भारत नीचे जाने लगेगा। तो ये सारे इश्यूज जो हैं वो हम लोगों को इन नॉन कम्युनिकेबल डिसीज के अंदर देखने को मिलते हैं। अभी जो नॉन कम्युनिकेबल डिसीज होती हैं इनके कारण क्या होता है, तो इनके ना दो प्रकार के कारण हैं। एक प्रकार के कारण है जो चेंज किए जा सकते हैं, मॉडिफाइबल, और दूसरे प्रकार के कारण है नॉन मॉडिफाइबल। अब मॉडिफाइबल कारण को पहले देख लो। देखो, drinking, use of tobacco, inactivity, too much stress वगैरह। नॉन मॉडिफाइबल के अंदर एज फैक्टर आ जाते हैं। जैसे आप देखोगे ना, आदमी जैसे जैसे बूढ़ा होते जाता है, धीरे धीरे करके नॉन कम्युनिकेबल डिसीज जो है वो देखने को मिलने लगती है। ठीक है, एक होता है जेनेटिक कारण, पेरेंट्स से बच्चों में आ रही है। एक होते हैं जेंडर वाले कारण, कुछ प्रकार की बीमारियां है ना, जैसे सर्वाइकल कैंसर महिलाओं में देखने को मिलता है। ठीक है, तो कुछ कारण जो है वो जेंडर है, इसे आप मॉडिफाई नहीं कर सकते, ये सेम ही रहेगा। पर कुछ कारण क्या है जो मॉडिफाइबल है, हम लोग यहां पर काम कर सकते हैं ताकि क्या हो, नॉन कम्युनिकेबल डिसीज जो है वो कम हो, जिसके लिए लोगों के अंदर अवेयरनेस होना इन चीजों के लिए काफी ज्यादा जरूरी है। ठीक है, तो वो चीज हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसके अलावा दोस्तों, साइंटिस्ट ने एक वर्ल्ड का fastest single shot laser camera का प्रयोग करके पता किया है कि किस तरीके से सूट निकलता है। अब ये सूट क्या होता है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये रिसर्च इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब बात करते हैं, देखो सूट क्या होता है, तो आपने कई बार देखा होगा ना, वो पाइप वगैरह होते हैं जहाँ पे आग वगैरह जलती है, उसके अंदर ना इस तरीके का काला काला हो जाता है, ये इसको कहा जाता है ब्लैक कार्बन। ब्लैक कार्बन ही सूट कहलाता है। ये बिहेवियर में एक एरोसोल की तरह भी होता है और ये एक नैनो पार्टिकल भी होता है।
अब ये इतना तो क्या खतरनाक है जिसके ऊपर हम लोग इतना डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि ब्लैक कार्बन जो है ये काले कलर का है, काले कलर का है तो वैसे ये बहुत ज्यादा नहीं है धरती पे, पर ये सेकंड लार्जेस्ट सोर्स है ग्रीन हाउस इफेक्ट का, क्योंकि ये बहुत ज्यादा एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है, वो बहुत ज्यादा गर्मी पैदा करता है, ये धरती के अल्बेडो को बहुत तेजी से कम कर देता है। इस कारण से जो ब्लैक कार्बन है ये काफी ज्यादा हानिकारक हम लोगों को देखने को मिलता है। और आपको ये सुन के आश्चर्य होगा कि इंडिया और चाइना एरोसॉल के सबसे बड़े, सॉरी ब्लैक कार्बन के सबसे बड़े प्रोड्यूसर हैं। भारत में ठंड के समय पर इस तरीके से हवा में हिमालय के आसपास ये ब्लैक कार्बन की लेयर बन जाती है, जिसे हम लोग कहते हैं ब्राउन एशियन क्लाउड। एक्चुअल में ये केवल ब्लैक कार्बन नहीं है, इसके अंदर ब्लैक कार्बन, मीथेन, सल्फर और साथ में ये पूरा एरोसॉल वाला मटेरियल क्रिएट होता है, जो काफी ज्यादा हानिकारक होता है सांस वगैरह लेने के अंदर। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वो क्षेत्र भी है जहां पर फसल को जलाया जाता है, पर केवल फसल को जलाना एकमात्र कारण नहीं है ये ब्राउन एशियन क्लाउड का बनने का। ज्योग्राफी भी एक बड़ा कारण है, क्योंकि यहाँ पर हिमालय बने हुए हैं, हिमालय के आगे हवा जा नहीं पाती है, तो जितना ही पॉल्यूशन है वो यहाँ पर आके अटक जाता है। हवा भी इस डायरेक्शन में इस समय पे चल रही होती है, तो जितना ही पॉल्यूशन है वो यहाँ पर आके अटक जाता है, उस तरीके से हम लोगों को देखने को मिलता है। इवन केवल यही नहीं बनता, एक और चीज जो बनती है एरोसॉल की वजह से, वो है अटाल। यहां पर आपको देखने को मिलेगा ये जो बन रहा है एशियन ट्रोपोस्फेरिक एरोसॉल लेयर, ये यहां पर बनती है पूरे साउथ एशिया के ऊपर। अब इन चीजों की वजह से सबसे पहली दिक्कत तो हम लोगों को यह देखने को मिलती है कि ग्लोबल वार्मिंग तेजी से बढ़ेगी। ब्लैक कार्बन उसका एक बड़ा सोर्स है। ब्लैक कार्बन है तो एरोसॉल ही, तो एरोसॉल वाले इंपैक्ट भी दिखाएगा। तो एरोसॉल वाले इंपैक्ट के अंदर इसके क्या इंपैक्ट होंगे, तो देखो जब भी एरोसॉल होता है तो एरोसॉल मतलब क्या, छोटे छोटे पार्टिकल। अब आपने सुना होगा कि जो रेन होती है, बारिश होती है, बारिश को चाहिए होता है हाइड्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई, मतलब, मतलब आप हवा को कितना ही, कितना ही सेचुरेट क्यों ना कर दो, पर जब तक आप उसको हाइड्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई नहीं दोगे तब तक क्लाउड नहीं बनेगा। ऐसा क्यों है? या ऐसे, इसे ऐसे इमेजिन करो, आपने मान लो ठंडा तापमान दे दिया, ठीक है, हवा के अंदर ह्यूमिडिटी दे दी, सेचुरेशन कर दिया उसका, सेचुरेट होने के बावजूद उसको एक सहारा चाहिए कंडेंसेट होने के लिए। जैसे ये बॉटल है, <laughs> बहुत प्रयोग करता हूं इसका मैं ज्योग्राफी में। मान लो इस बॉटल को मैं बहुत ठंडा कर दूं, बहुत ठंडा, तो इसके आसपास की जो हवाएं हैं उसकी वेपर इसके ऊपर आके चिपक जाएगी। पर कभी आपने ये देखा क्या कि इसके ऊपर वाटर ड्रॉपलेट बनती है? ऐसा नहीं होता कि आसपास से गिरने लगती है, इसके ऊपर बनती है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो बॉटल की सरफेस है ये एक हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई के रूप में काम करती है। तो हम लोगों को हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई जो है वो देने होते हैं, उसकी वजह से क्लाउड बनते हैं। अब जैसे जैसे ये न्यूक्लियाई हैं, मतलब ये छोटे छोटे पार्टिकल हैं, इनके आसपास क्या होगा, पानी की बूंदें जो हैं वो जमती जाएंगी, जमती जाएंगी, जमती जाएंगी, जमती जाएंगी, जमती जाएगी, जमती जाएगी। एक समय ऐसा होगा कि ड्रॉपलेट इतनी भारी हो जाएंगी कि ये न्यूक्लियाई इनको झेल नहीं पाएंगे, ग्रेविटी नीचे काम करेगी और उसके बाद में क्या हो जाएगा, बारिश हो जाएगी। ये एक समय के बाद होता है, है ना। इस तरीके से क्लाउड में बारिश होती है। पर जब एरोजॉल होता है तो एरोजॉल टाइनी पार्टिकल है, जैसे जैसे इनका एमिशन होता जाता है, जैसे ब्लैक कार्बन है, इनका एमिशन होता जाता है, तो नंबर ऑफ हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई जो है वो बढ़ जाते हैं, और ज्यादा हो गए, यहाँ पे ज्यादा हो गए तो फिर थोड़ा थोड़ा पानी सब पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा पानी सब पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो वो स्थिति जल्दी नहीं आएगी जब बारिश हो जाए, जिसकी वजह से क्या होगा, बड़े बादल बनेंगे। बड़े बादल तो बनेंगे पर बारिश नहीं होगी एक जगह पे, है ना। ये बादल चलते जाएगा, बारिश नहीं हो रही है, और अचानक से जहां हुई वहां पर सारा पानी गिरा दिया, तो एक जगह तो सूखा पड़ गया, ड्रॉट, तो दूसरी जगह फ्लड आ गया। तो इसकी वजह से एक्सट्रीम क्लाइमेटिक इवेंट इस तरीके से प्रमोट हो जाते हैं। यही जो चीज है ये क्या करती है, एरोसोल की लेयर ये गर्मी को एब्जॉर्ब कर लेती है, पर ये जमीन को गर्म नहीं होने दे रही है। ये गर्मी को एब्जॉर्ब कर रही है, धरती का एटमॉस्फेयर गर्म कर रही है, जमीन गर्म नहीं हो रही है, ठीक है। इसको फिर इधर देखो आप, अगर आप भारत के मानसून की बात करेंगे तो ये भारत का मानसून है, ये भारत है, ठीक है। मानसून कब आता है? जब ऊपर ट्रॉपिक, ये तिब्बत वाला प्लेट्यू जो है वो गर्म हो जाता है। जितना ज्यादा वो गर्म होगा उतना ज्यादा लो प्रेशर होगा। पर ऊपर अगर अटाल का फॉर्मेशन हो जाता है, एशियन ट्रोपोस्फेरिक एरोसोल लेयर का फॉर्मेशन हो जाता है, तो ये क्या करती है, ये यहां पर जितनी भी गर्मी है सूरज से आने वाली उसको खुद एब्जॉर्ब कर लेती है, धरती को गर्म नहीं होने देती। धरती गर्म नहीं हो पाती है तो लो प्रेशर बन नहीं पाता है, लो प्रेशर बन नहीं पाता है तो फिर बारिश हो नहीं पाती है, जिसके कारण से मानसून के ऊपर भी असर पड़ता है। एक तो एक्सट्रीम क्लाइमेटिक इवेंट देखने को मिलेंगे, दूसरा कम मानसून आएगा। वो मानसून आएगा तो वो कम समय के लिए आएगा, पर बहुत खतरनाक बारिश करके जाएगा कुछ क्षेत्रों में, और कुछ क्षेत्रों के अंदर एकदम सूखा। ये चीज आप इमेजिन कर पा रहे हो, ये अभी हो रहा है। इस बार देखो आप, इस बार आपको देखने को मिला कि मानसून कोई बहुत समय के लिए नहीं आया, थोड़े समय के लिए आया, पर कुछ क्षेत्र में जैसे मध्य प्रदेश वगैरह वाले क्षेत्र में बहुत बारिश कर गया, जहां पे जनरली करता नहीं, वहां पर एंड में हवा आती है और वहां पर बारिश हो गई। और जहां पर रेगुलर बारिश होती है वहां पर सूखे पड़ने लगे, वहां पर बारिश कम हुई। जैसे आप ईस्टर्न पार्ट में देखो, बंगाल वगैरह के अंदर इस बार बारिश कम हुई, पर मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, इधर बारिश ज्यादा हो गई। इसी का इंपैक्ट है, ठीक है, समझ में आया। इसके अलावा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा डिफॉरेस्टेशन के ऊपर एक आर्टिकल आया है, वो है ये साइंस एंड टेक के अंदर, ठीक है। लेक्चर को लाइक कर दो फटाक से, ठीक है। 1990 से अभी तक लगभग 420 मिलियन हेक्टेयर फॉरेस्ट जो है वो काट दिए गए हैं और नॉन फॉरेस्ट यूज के लिए यूज होने लगी है वो जमीन है, जिसके अंदर एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, बायोफ्यूल, इनका प्रयोग जो है वो इन फॉरेस्ट से किया जा रहा है और फॉरेस्ट लगातार कटते जा रहा है। अभी तो आबादी कम है, आने वाले समय में 11 बिलियन तक की आबादी इंसान की होने वाली है। इंसान की आबादी लगातार बढ़ रही है, अभी 8 बिलियन तो हो चुकी है, पिछले 10-12 साल के अंदर, 12 साल के अंदर हम लोग 1 बिलियन हो चुके हैं और अगले 15 साल के अंदर हम 1 बिलियन और बढ़ जाएंगे, मतलब 9 बिलियन जो है वो 2037 तक हो जाएंगे, ऐसा माना जा रहा है। और ऐसा माना जाता है कि 21वीं शताब्दी के अंदर अंदर हम लोग 11 बिलियन हो जाएंगे। जब हम लोग 11 बिलियन हो जाएंगे तो फिर ये फॉरेस्ट और कटेंगे और हार्मफुल इंपैक्ट जो है वो हम लोग को देखने को मिलेंगे। अब इस आर्टिकल के अंदर ना डिफॉरेस्टेशन के इंपैक्ट बताए गए कि डिफॉरेस्टेशन के क्या क्या इंपैक्ट होते हैं। तो देखो एक और ये रिपोर्ट याद रखना, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट निकाला जाता है। ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट किसके द्वारा निकाला जाता है? एफएओ के द्वारा। इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, सवाल में आ जाएगा प्रीलिम्स के अंदर, गरबे करते रहोगे, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, ठीक है। तो ये ऑर्गेनाइजेशन याद रखना और ये रिपोर्ट याद रखना। इस रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि 31% तक ही फॉरेस्ट जो है वो आज धरती पर अवेलेबल है। 31% लैंड एरिया ही फॉरेस्ट के अंदर कवर है, मतलब रेम्पेंट डिफॉरेस्टेशन जो है वो हम लोग को देखने को मिल रहा है। अब ये रेम्पेंट डिफॉरेस्टेशन के कारण क्या है, थोड़ा सा पहले उसे समझ लो। सबसे पहला कारण है पॉलिटिकल विल का कम होना। देखो आप सही बताना, आप अगर किसी पार्टी को वोट देते हो, वैसे तो आजकल तो लोग दारू के नाम पे वोट दे देते हैं या फिर किसी और नाम पे वोट दे देते हैं कि भाई साहब हमारा दोस्त है, ऐसे कैसे हम वोट ना दें। पर अगर आप डेवलपमेंट के नाम पे वोट दोगे तो मान लो आप डेवलपमेंट के नाम पे वोट दे रहे हो, सबसे पहली प्रायोरिटी तो वही हो जाती है कि क्या दे रहा भाई साहब ये, है ना, क्या स्कीम चलाई है इसने, बिजली फ्री देगा, ओहो हो, एक तो वो हो जाती है, ठीक है। फ्री बाय के बाद में फिर आप देख लेते हो डेवलपमेंट, क्या डेवलपमेंट वगैरह कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
पर आप कभी डेवलपमेंट में कंसिडर करते हो क्या कि अरे ये पार्टी ना पेड़ को बचाती है तो मैं इसको वोट दूंगा? कभी किया आपने ऐसा? नहीं। क्यों नहीं किया? अगर आपने नहीं किया तो मतलब वोटर की तरफ से डिमांड ही नहीं है। अगर वोटर की तरफ से डिमांड नहीं है तो पॉलिटिकल विल कैसे होगी? तो फिर फॉरेस्ट कैसे बचेगा? भाई बताओ, नहीं बचेगा ना। तो वो फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए पॉलिटिकल विल कम है, ठीक है। हमारी जितने भी टारगेट हम लोगों ने सेट किए हैं उसके लिए विल कम है। आप देखो कि हम लोगों ने क्योटो प्रोटोकॉल चलाया, क्योटो प्रोटोकॉल पहले अटेम्प्ट में नहीं हो पाया तो दूसरा फेज चलाया, दूसरे फेज में कई सारे देशों ने ज्वाइन ही नहीं किया, फिर उसके बाद में पेरिस एग्रीमेंट लाए, और पेरिस एग्रीमेंट के अंदर खुद से टारगेट बोले तो हैं पर क्या पता कब अचीव करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल विल कम है, टारगेट जो है वो अचीव नहीं हो पाते, ठीक है, इसी वजह से। दूसरा क्या है कि फॉरेस्ट को जो काटा जा रहा है, ठीक है, वो अलग अलग चीजों के लिए, जैसे स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर है, है ना, ओवर एक्सप्लोइटेशन जो है फॉरेस्ट का लगातार किया जा रहा है, वो एक बहुत बड़ा थ्रेट है। अब इसकी वजह से क्या होगा, बायोडाइवर्सिटी का लॉस होगा। बायोडाइवर्सिटी के लॉस होने के साथ में हम लोगों को देखने को मिलेगा इस आर्टिकल के अंदर जो बताया गया है कि ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन जो है बढ़ेगा, क्योंकि पेड़ होता है तो पेड़ क्या करता है, कार्बन एमिशन हो रहा, कार्बन डाइऑक्साइड गया, उसको फोटोसिंथेसिस में अंदर ले लिया और ऑक्सीजन छोड़ दिया, तो कार्बन हट गया ना, तो कार्बन एमिशन को रोकने में काम आते हैं पर वो नहीं आ पाएंगे, ठीक है। फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, मतलब फॉरेस्ट को काटने की वजह से इन्फेक्शियस बीमारी फैलती है, ठीक है, क्योंकि सीधी सी बात है, आपने फॉरेस्ट काटे तो उसकी वजह से क्या होगा, जानवर जो है उनके घर चले गए, अब वो बाहर आएंगे, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होगा, बीमारियां बढ़ेंगी, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन की वजह से पानी जो है, पीने का पानी, वो कम हो जाता है, रेनफॉल पैटर्न के अंदर चेंजेस हो जाते हैं, ऐसे कई सारे इंपैक्ट आपको डिफॉरेस्टेशन के देखने को मिलेंगे, लैंड डिग्रेडेशन हो जाता है वगैरह वगैरह। अब डिफॉरेस्टेशन को रोकने के लिए इंटरनेशनल लेवल पे क्या क्या प्रोग्राम चलाया गया, थोड़ा सा उनको देख लो। एक बॉन चैलेंज याद रखना, बॉन चैलेंज के अंदर क्या क्या कहा गया है, बॉन चैलेंज के अंदर कहा गया है कि 2020 तक 150 मिलियन हेक्टेयर तक के जमीन को हम लोग वापस से रिस्टोर करेंगे डिफॉरेस्टेशन को रोक के और वापस से फॉरेस्ट को लगा के, और 2030 तक 350 मिलियन हेक्टेयर। भारत ने दोनों के अंदर ही 13 मिलियन हेक्टेयर और 13 मिलियन हेक्टेयर को कंट्रीब्यूट करने की बात की है, ये 2030 तक का टारगेट है, ठीक है। इसके अलावा R E D D plus, reduction of emission through deforestation and land degradation, ये हम लोगों ने किया हुआ है इंटरनेशनल लेवल पे। United Nation Convention on to combat desertification, ये किया हुआ है, जिसके अंदर लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी जो है वो अचीव करने की बात की गई है, यानी कि जितनी लैंड डिग्रेड हो डिफॉरेस्टेशन से उतनी ही लैंड को वापस से रिजुविनेट किया जाए, वहां पे फॉरेस्ट लगाया जाए, जंगल लगाए जाए, ठीक है। इसके अलावा यूएनसीसीडी के ना, sir give my answer, sir ये current affairs क्या जुडिशरी के नहीं, जुडिशरी के लिए नहीं है, है ना, it is for the UPSC only.
है ना। तो कहाँ था मैं, यूएनसीसीडी बॉन्ड चैलेंज, हाँ। इसके अलावा जो चीजें कही गई हैं वो कहा गया है United Nation framework for convention on the climate change, जहां पर रिन्यूएबल एनर्जी को यूज करने के साथ में हम लोगों ने कहा है कि हम लोग कार्बन के एमिशन को कम करेंगे। कैसे कम करेंगे? यही फॉरेस्ट लगा के कम करना पड़ेंगे, ठीक है। भारत ने इसके बदले में क्या क्या प्लान चलाया है, तो नेशनल एक्शन प्लान भारत ने बनाया है फॉरेस्ट को लेके, और भारत उन चुनिंदा देशों में से एक है जिनके सबसे पहले एक्शन प्लान थे, ठीक है। भारत ने सोशल फॉरेस्ट्री करने की शुरुआत की है, ठीक है। साथ में भारत ने फॉरेस्ट को लगाने के लिए इन सारी जगहों पे ज्वाइन किया है। भारत ने फॉरेस्ट के लिए कांपा करके एक अलग से फंड बनाया हुआ है। इवन भारत ने अगर नॉन फॉरेस्ट यूज के लिए कोई सा भी फॉरेस्ट जाता है तो उसके लिए फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट जो है वो लग जाता है। साथ में कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन के भी प्रावधान जो है वो भारत के अंदर बनाए गए हैं। ये सारी चीजें जो है वो फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए भारत सरकार द्वारा कानूनों के अंदर करी गई है, वो चीज यहाँ पर है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हालांकि खबरों के अंदर इसके अंदर नहीं दिया हुआ था, इसके अंदर यही दिया था कि देखो इतने डाटा है, इतना डिफॉरेस्टेशन होता है, उसका क्या इंपैक्ट होता है। That is not much important. आज क्या क्या चीजें अभी तक हम लोगों ने की हैं इंटरनेशनल लेवल पे, भारत के लेवल पे, वो चीजें जानना थोड़ा ज्यादा जरूरी है। टोटल ज्योग्राफिकल एरिया जो है भारत का, उसका केवल बाईस प्रतिशत जो है वो फॉरेस्ट है। सबसे ज्यादा अंडमान निकोबार के अंदर हम लोगों को फॉरेस्ट का एरिया सत्तासी प्रतिशत देखने को मिलेगा। जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश के अंदर इक्कीस हजार, चौबीस हजार, सोलह हजार। अगर आप इन तीनों को देखोगे तो ये तीनों हिमालयन स्टेट हैं। हिमालयन स्टेट जो है वो फॉरेस्ट को ज्यादा प्रोटेक्ट करते हैं, इस कारण से ये ज्यादा फंड की डिमांड भी करते हैं। इनका कहना ये रहता है कि हम लोग डेवलपमेंट को रोक रहे हैं हमारे, ताकि देश को ऑक्सीजन मिल सके, ताकि फॉरेस्ट जो है वो प्रोटेक्ट रह सके। तो हम लोगों को एक्स्ट्रा पैसे जो है मिलने चाहिए ताकि हम लोग दूसरे काम कर सकें, क्योंकि डेवलपमेंट होता है, ऐसे रोड बना दी तो रोड के ऊपर टेल, टोल जो है वो कलेक्ट हो पाता है ना, वो टोल वगैरह हम कलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो हमको एक्स्ट्रा पैसा जो है मिलना चाहिए, जिसके कारण से ये इकोलॉजिकल सर्विसेज देने के बदले पैसे मांगते हैं भारत सरकार से। जिसके कारण से आप देखोगे ना तो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के अंदर फॉरेस्ट के आधार पर भी फंड देने की बात की गई, कितना फॉरेस्ट एरिया उसके आधार पर फंड देंगे, वो क्या कहीं ना कहीं इनको कंपनसेट करने के लिए, ठीक है, ऐसे राज्यों को। तो वो चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगी। एक और रिपोर्ट है, है ना, फॉरेस्ट रिपोर्ट, जो एनुअल फॉरेस्ट रिपोर्ट आती है, उसके बारे में भी सुन लो, हालांकि इसके अंदर नहीं दिया है पर बता देता हूं। उसके अंदर ना तीन प्रकार के फॉरेस्ट होता है। एक होता है रिकॉर्डेड फॉरेस्ट। रिकॉर्डेड फॉरेस्ट क्या होता है? ऐसे फॉरेस्ट जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट होते हैं, याद रखना प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट घोषित किए जाते हैं और रिजर्व फॉरेस्ट होते हैं।
ये घोषित किए जाते हैं इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के अनुसार 1927, और ये स्टेट के कंट्रोल में होते हैं। इवन विलेज फॉरेस्ट भी स्टेट के कंट्रोल में होते हैं। ये रिकॉर्डेड फॉरेस्ट कई बार फॉरेस्ट भी नहीं होते ग्राउंड लेवल पे, पर घोषित कर दिए जाते हैं तो उन्हें रिकॉर्डेड फॉरेस्ट कहा जाता है। कुछ फॉरेस्ट फॉरेस्ट कवर कहलाते हैं। फॉरेस्ट कवर क्या होता है? फॉरेस्ट कवर का मतलब होता है ऐसे फॉरेस्ट जहां पर कैनोपी रेशियो 10% से ज्यादा हो और साथ में लगभग 1 हेक्टेयर की जमीन पे फैला हुआ पेड़ का एरिया हो, तो उसे फॉरेस्ट कवर कहा जाता है। अब मैंने इसे सर्कल में ऐसे क्यों बनाया? क्योंकि कई बार रिकॉर्डेड फॉरेस्ट के अंदर 10% कैनोपी या फिर 1 हेक्टेयर अचीव नहीं होता, तो फिर वो फॉरेस्ट कवर कंसिडर नहीं होता। कई बार क्या होता है, जो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट होते हैं, मतलब प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट और रिजर्व फॉरेस्ट के बाहर ऐसे जंगल होते हैं जो बड़े फॉरेस्ट एरिया के रूप में कवर हो जाते हैं, तो वो फॉरेस्ट कवर में आ जाते हैं। ठीक है, एक होता है trees outside forest. Trees outside forest क्या होता है? ये वो फॉरेस्ट होते हैं जो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट नहीं होते, उन्हें ट्रूज फॉरेस्ट कहा जाता है। तो ये सारे फॉरेस्ट हम लोगों को देखने को मिलते हैं। रिकॉर्डेड फॉरेस्ट देखोगे तो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट का प्रतिशत सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेगा अंडमान निकोबार आइलैंड के आसपास, फिर सिक्किम के अंदर देखने को मिलेगा। वहीं एरिया वाइज देखोगे तो मध्य प्रदेश और फिर Maharashtra. Forest cover area wise सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है, ठीक है, और सेकंड हाईएस्ट है अरुणाचल प्रदेश में। परसेंटेज वाइज देखोगे तो सबसे ज्यादा मिजोरम में है, फिर अरुणाचल प्रदेश में है। ठीक है, ये चीज हम लोगों को देखने को मिलती है। इसके अलावा एक ये चेवेल्ला मंडल करके जगह, वहां पर बनियान ट्रीज को काटा जा रहा है national highway authority of India द्वारा एन एच वन सिक्सटी थ्री को डेवलप करने के लिए। जब डिफॉरेस्टेशन से इतने सारे बुरे इंपैक्ट पड़ रहे हैं, भारत के अंदर पहले ही ओवरऑल फॉरेस्ट जो है वो कम है, हम लोगों के टारगेट एटलीस्ट 1/3 फॉरेस्ट एरिया तो हो, 22% है, उसके बावजूद और भी फॉरेस्ट जो है वो डेवलपमेंट के लिए काटे जाना है। ठीक है, तो वो चीजें हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। बोलो बात समझ में आई? तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो SRC10 कमेंट करो। अगर आप लोग को Unacademy के ऊपर Subscription लेना है तो आप लोग कोड यूज कर सकते हो SRC10, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।